T twenty world cup में भारतीय क्रिकेट टीम का प्रदर्शन बेहद निराशाजनक रहा, जिसके बाद क्रिकेट फैंस टीम इंडिया की सोशल मीडिया पर जमकर क्लास लगा रहे हैं और ऐसे में हद तो तब पार हो गई जब कुछ असामाजिक तत्वों ने टीम इंडिया के कप्तान विराट कोहली की बेटी को रेप की धमकी ही दे डाली। जी हां, सोशल मीडिया पर कुछ लोगों ने इस तरह की हद पार कर दी है, जिसके बाद दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष स्वाति मालीवाल ने इस घटना को बेहद ही शर्मनाक करार दिया है। स्वाति मालीवाल ने पुलिस को नोटिस देते हुए आरोपियों की जल्द से जल्द गिरफ्तारी की मांग की है।
मुझे पता चला है कि Indian cricket team captain Virat Kohli की नौ महीने की बेटी को कुछ लोग रेप थ्रेट्स दे रहे हैं, क्योंकि इंडिया क्रिकेट में पाकिस्तान से हार गया, क्योंकि virat kohli mohammed shami के सपोर्ट में उतरे जब उनको उनके रिलीजन की वजह से, उनके धर्म की वजह से कुछ ट्रोल्स ने टारगेट करा। तो इससे ज्यादा शर्म की बात क्या हो सकती है। दिल्ली महिला आयोग ने delhi police को नोटिस इशू करा है। मैं चाहती हूं कि इस केस में जल्द से जल्द एफ I R हो उन लोगों पे जो एक नौ महीने की बेटी को रेप के थ्रेट्स दे सकते हैं, और उन लोगों को हर हाल में तुरंत delhi police को अरेस्ट करने की जरूरत है।
बता दें, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में पाकिस्तान के खिलाफ हार के बाद ट्रोलर्स ने भारतीय टीम के एक तेज गेंदबाज mohammed shami को निशाना बनाया था, जिसके बाद टीम इंडिया के कप्तान विराट कोहली गेंदबाज शमी के सपोर्ट में आए तो उनके परिवार को भी धमकियां मिलने लगी। Bureau report, Navodaya Times, Delhi.